Hello friends, welcome back to my channel Divya help kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी तरीके से आप अपने हाथ और पैरों का manicure pedicure कैसे कर सकते हो घर पे वही बताऊंगी। तो ये मैंने सबसे पहले कोलगेट ले लिया और ये शैम्पू ले लिया। तो नॉर्मली आप इन चीज़ों से बहुत ही आसान तरीके से हाथ पैरों का manicure pedicure कर सकते हो। बहुत ही ईजी तरीका होने वाला है, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और प्लीज़ अभी तक जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी मेरी वीडियोज़ होंगी ना उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएंगी। तो इस तरीके से मैंने कोलगेट ले ली है दस रुपये वाली और ये इस तरीके से एक रुपये वाला शैम्पू लिया है। तो आपको ये भी ज़्यादा यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा थोड़ा ही क्वान्टिटी में लेंगे, बट आप बहुत ही आसान तरीके से अपने हाथ और पैरों की गंदगी साफ़ कर लोगे। अगर आपकी बहुत ज़्यादा डार्क स्किन है तो वो भी प्रॉब्लम बिल्कुल रिमूव हो जाएगी। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि क्या होता है ना कि हम कहीं पे भी बाहर जाते हैं तो चेहरे को तो हम चमका लेते हैं मेकअप से, नॉर्मली चेहरा हमारा ज़्यादा चमकता ही है, बट किसी किसी के हाथ पैर ना बहुत ही ड्राई रहते हैं, मेरे भी रहते हैं, मैं आपको बता देती हूँ। बट इस तरीके से आप अगर manicure इस तरीके से करोगे ना तो बहुत ही आसान तरीके से आपकी गंदगी को निकालेगा हाथ पैरों के साथ साथ में ये आपके चेहरे चेहरे की खूबसूरती। तो आपको मैंने बहुत सारे वीडियोज़ डाल रखे हैं रेमेडीज़ के, तो वहाँ पे आप वहाँ पे जाके आप चेहरे की खूबसूरती तो बढ़ा सकते हो, बट हाथ पैरों की खूबसूरती के लिए और बहुत ही अच्छा करने के लिए ये वाला video आपके लिए बहुत ही अच्छा है। तो इस तरीके से मैंने शैम्पू ले लिया। शैम्पू में मैंने पूरा शैम्पू नहीं डाला, तो थोड़ा सा ही शैम्पू लिया है। शैम्पू आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हो, बट होना वो शैम्पू ही चाहिए, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो इस तरीके से मैं शैम्पू जो लगाती हूँ वही वाला मैंने ले लिया है, वही वाला शैम्पू ले लेना है। और ये मैंने एक नींबू लिया है। नींबू आप देख सकते हो इस तरीके से जो मैंने लिया है ना वो बिल्कुल चिल्ड नींबू है, ठंडा नींबू है। और साथ साथ में ये इस तरीके से पूरा पका हुआ नींबू आपको लेना है जब भी आप हाथ पैरों की pedicure pedicure के लिए लेते हो तब। और नींबू अगर आपके सेंसिटिव स्किन है, सूट नहीं करता, तो नींबू की जगह आप ना नॉर्मली इसमें रोज़ वाटर डाल सकते हो। बट अभी मेरे नींबू सूट कर लेता है, क्योंकि क्या होता है कुछ लोगों के सूट करता है कुछ के नहीं करता, तो मैं उन कुछ वालों में से हूँ, मतलब मेरे कर जाता है सूट, इसलिए मैंने नींबू ले लिया। अगर आपके नहीं करता है तो आप रोज़ वाटर ले सकते हो इसके बदले। और कुछ भी आपको प्रॉब्लम होना तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हो। और मेरी थोड़ी बोलने की स्पीड ज़्यादा तेज़ है तो मैं आपके लिए उसको माफ़ी चाहूँगी, बट आप मुझे कोई भी डाउट होना, कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे जाके कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई देने की कोशिश करूँगी। तो इस तरीके से ना मैंने नींबू का रस भी डाल दिया है। नींबू जो मैंने एक लिया था ना उसको मैंने काटा नहीं था, आधा नींबू मेरे पास रखा हुआ था तो मैंने सोचा वही वाला डाल देता। तो इस तरीके से चार पाँच बूंदे मैंने नींबू के रस की डाल दी हैं। और ये अब कोलगेट लास्ट में जो हमारा मेन इंग्रेडिएंट होने वाला है जिससे हमारी स्किन चमकेगी, वो ये कोलगेट ही है। और ऐसी चीज़ें ना आप यूज़ करते हो ना हफ्ते में, ये नहीं है कि मैं आपको बोल रही हूँ तो आप रोज़ की रोज़ यूज़ कर रहे हो, रोज़ की रोज़ किसी भी चीज़ को यूज़ करते हो ना तो चीज़ ख़राब ही करती है आपकी स्किन को। इसको आपको हफ्ते में दो बार यूज़ करना है, दो बार आप यूज़ करोगे तो आपको इतने अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे ना। और मैं कुछ आपको टिप्स भी बता दूँगी लास्ट में कि आपको करना क्या है अपनी चेहरे को और बहुत ही अच्छे तरीके से समर के लिए आप अपने स्किन को कैसे ग्लो स्किन बना सकते हो। तो इस तरीके से सबसे पहले तो दोनों ही चीज़ों को, तीनों ही चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। मैंने ये देख सकते हो थोड़ा सा ही लिया था कोलगेट का पेस्ट। तो इस तरीके से ये थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा लग रहा है, तो आप चाहो तो इस तरीके से भी ले सकते हो, बट मैं इसको थोड़ा सा इसको लिक्विड फॉर्म में करूँगी। तो इस तरीके से इसमें थोड़ा पानी डाल लेंगे। पानी भी आपको ठंडा लेना है, इस चीज़ का ध्यान रखना। और ये नहीं है कि आप, मैंने आपको पानी बोल दिया तो आप एक साथ इसमें डाल दो एक गिलास पानी, ऐसा नहीं है। थोड़ा थोड़ा आपको पानी डालना है, फिर मिक्स करते रहना है। इसमें एक भी लम्स नहीं बनना चाहिए।
ये बहुत ही आसान तरीके से आपकी स्किन में काम करेगा और चेहरे की स्किन तो मुझे पता है सेंसिटिव होती है, बट हाथ पैरों में कोई भी नुकसान नहीं करने वाला है, तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। बट फिर भी आपको कुछ भी इन्फेक्शन, फंगल इन्फेक्शन है, थोड़ा सा ऐसे टाइप की बीमारी है बीमारी है तो आप एक बार डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हो, एक बार डॉक्टर की सलाह से ले सकते हो इस remedy को। बट अगर आपकी स्किन मेरी तरह नॉर्मल है ना तो आप बिंदास इसको लगा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। सेंसिटिव है तो मैं आपको स्किप करूँगी कि लेमन आप स्किप कर दीजिए, लेमन की लेमन की जगह रोज़ वाटर मतलब गुलाब जल डाल सकते हो आप। तो इस तरीके से ना पानी मैंने थोड़ा थोड़ा डाला था और फिर मिक्स कर लिया अच्छे तरीके से। तो मैं क्या देख रही हूँ कि ये मिक्स नहीं हो पा रहा है अच्छे तरीके से, आप ये देख सकते हो। तो मैं इसको ना हाथों से अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी, मतलब उंगलियों से इसको अच्छी तरीके से फेंट लूँगी, क्योंकि इसका जो पेस्ट होना चाहिए ना बिल्कुल क्लमजी और बिल्कुल ना इसमें बिल्कुल भी एक भी मतलब बारीक बिल्कुल लम्स भी नहीं होना चाहिए, इसमें बिल्कुल पतला होना चाहिए इसका पेस्ट। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है और सभी चीज़ें एक दूसरे में मिक्स होनी चाहिए। तो अभी मैंने ना हाथों की मदद से आप देख सकते हो अच्छी तरीके से पेस्ट को मिक्स कर लिया है। और ये हाथ पैरों की गंदगी तो निकालते ही, साथ साथ में अगर आपकी डार्कनेस प्रॉब्लम है, अंडर आर्म्स प्रॉब्लम है डार्कनेस, तो आप इसको ट्राई कर सकते हो। बहुत ही आसान तरीके से ये अच्छे रिजल्ट देगा आपको। तो इस तरीके से अभी एक हाथ से इस तरीके से मैं मिक्स इसको अच्छी तरीके से कर रही हूँ और सभी चीज़ें अच्छी तरीके से इसमें मिक्स होनी जानी चाहिए, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। video मैंने थोड़ा सा ज़्यादा लंबा ना हो जाए इसलिए थोड़ा शॉर्ट बनाया, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। इस तरीके से आपको करना है यूज़। और मैं आपको बता देती हूँ, अब ये तो हाथ पैरों के manicure pedicure के लिए हो जाएगा, बट आप अपनी स्किन पे कैसे ग्लो ला सकते हो। तो सबसे पहले तो आपको हेल्दी खाना खाना है, मतलब आपको ना जंक फूड को बिल्कुल अवॉइड करना है। मीठा अगर आप अवॉइड करते हो ना तो मैं आपको गारंटी दे रही हूँ आपकी स्किन में इतना अच्छा ग्लो आएगा ना कि आपको खुद को भी यकीन नहीं होगा, क्योंकि आप ना शुगर प्रोडक्ट जब भी कंज्यूम करते हो ना तो वो ना स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल होते हैं। तो आपको उस चीज़ का भी ध्यान रखना है। आप, मैं आपको मना बिल्कुल नहीं कर रही हूँ कि आप बिल्कुल उस पर मना, मैं आपको रोक नहीं कर रही हूँ, बट अगर आप कम क्वान्टिटी में खाओगे और कम इनटेक करोगे मीठे का तो वो भी आपकी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होगा, स्किन को ग्लोइंग बनाएगा। साथ साथ में आपको पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना भी, गर्मियाँ भी चल रही हैं तो ये बॉडी को हाइड्रेट भी रखेगा, साथ साथ में ग्लोइंग भी बनाएगा स्किन को और बहुत ही अच्छी तरीके से आपकी स्किन में निखार लेके आएगा। साथ साथ में आप देख सकते हो इस तरीके से आप ये चीज़ें कुछ टिप्स फॉलो करोगे ना तो ये आपके लिए अच्छा होगा। तो इस तरीके से अब मैं हाथ पे आपको करके दिखाती हूँ। तो ये मैंने जो नींबू लिया था ना, आधा नींबू का रस, नींबू का रस तो मैंने डाल दिया था पूरा। तो ये नींबू का छिलका जो बच रहा है ना उसका हम स्क्रबर काम कर ले लेते हैं। मेरे पास स्क्रबर भी था बट मैंने वो नहीं लिया क्योंकि कुछ लोगों के पास अवेलेबल नहीं होती है चीज़ें, तो वो नॉर्मल चीज़ों से कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको बता रही हूँ। और अगर स्क्रबर है तो स्क्रबर ले सकते हो, बट नींबू से अच्छा कोई स्क्रबर मैंने मानती नहीं हूँ, इस तरीके से होता है। तो अच्छे तरीके से आप पूरे नींबू का रस निचोड़ लो ना, वही वाले नींबू को आपको उस तरीके से स्क्रबिंग में यूज़ करना है, तो आपके जो उंगलियों के अंदर भी गंदगी है ना वो निकल जाएगी, डेड सेल्स रिमूव हो जाएंगे। और इसको आपको चेहरे पे यूज़ नहीं करना है क्योंकि चेहरे के लिए मैंने और भी कई video डाल रखे हैं, आप उनको देख सकते हो। ये चेहरे के लिए नहीं बनती है, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपके हाथ पैरों के लिए काम आए। हाथ पैरों की स्किन नॉर्मल होती है बट चेहरे की स्किन सेंसिटिव होती है, तो मैं आपको बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगी कि आप इसको चेहरे पर भी ट्राई करो।
तो इस तरीके से हाथों पे अच्छे तरीके से, ये हाथों पे आप खुद देख रहे हो, ये जहाँ जहाँ पे मैं लगा रही हूँ वहाँ पे आपकी गंदगी साफ़ हो रही है, साथ साथ में ये ना गंदगी को रिमूव करेगा, आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाएगा, वाइट भी बनाएगा। मैं आपको ये नहीं बोल रही हूँ अगर आपकी स्किन डार्क है तो वो बिल्कुल गोरी हो जाएगी, ऐसा मैं नहीं बोल रही हूँ। अगर आपकी स्किन डार्क है तो वो लाइट होगी। इसकी रेगुलर यूज़ से, ये नहीं है कि आप एक बार में ही लाइट, ऐसे कुछ नहीं होता है। अगर आपकी लाइट स्किन है तो ये आपकी वाइट स्किन बनाएगा। इसको अगर आप रेगुलर यूज़ करोगे तो पंद्रह दिनों में तो आपको इतना अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा ना कि आप खुद भी शौक हो जाओगे। तो मैं हाथों में अच्छी तरीके से ना इस तरीके से मसाज कर रही हूँ। और अगर आपकी एल्बो इस तरीके से डार्क है तो आप वहीं पर भी यूज़ कर सकते हो, एल्बो नीज पे भी। तो इस तरीके से आप देख सकते हो मैं अच्छी तरीके से मसाज कर रही हूँ और साथ साथ में इसकी मसाज भी करनी है। और थोड़ा थोड़ा आपको इस तरीके से इसका वाटर लेके बिल्कुल अच्छी तरीके से रब स्क्रबिंग करना है पूरे हाथ में। तो अब मैं सोचा है अब नींबू का बहुत ज़्यादा काम हो गया है तो नींबू को तो साइड में रख देते हैं और अब हा-, देसी हाथों का हम जुगाड़ कर लेते हैं और हाथों से अच्छी तरीके से मसाज करेंगे और बिल्कुल अच्छी तरीके से बहुत ही अच्छे रिजल्ट देगा आपको ये। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर video अच्छा लगे तो प्लीज़ एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर video में आपको कुछ भी गलत, गल, गलत लगा हो तो मैं आपको पहले माफ़ी मांगना चाहूँगी। तो इस तरीके से अब इसको के लिए आपको रख लेना और फिर इसको वॉश कर लेना है हाथों को। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, thank you.